Hello बच्चों, welcome to Edufever school. और आज हम करेंगे क्लास फर्स्ट का holiday homework. सो उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, हमारी वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ये वीडियो अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, इससे हमारी वीडियोस की रेगुलर अपडेट आपको मिलती रहेगी। सो चलिए holiday homework करते हैं। सो holiday homework में आपको प्रैक्टिस करनी है capital letter A to Z and small letter A to Z। कुछ वर्ड्स दिए हैं ए टी एट वाले, एप, एक, आई जी, ई और एन वाले। इन वर्ड्स को आपको साउंड्स को बार बार रिपीट करना है वर्ड को, और लिखना भी है। सो चलिए पहले ए टू जेड लिखते हैं और आपको लाइनिंग का ध्यान रखना है। 3 लाइंस में ए लिखा जाता है, slanting line, then again slanting line और बीच में एक sleeping line. A and B लिखेंगे standing line, half curve small and half curve big. B C लिखेंगे कर्व, डी 3 लाइंस में, और जो भी कैपिटल आप लिखोगे वो ऊपर की 3 लाइंस में लिखना है। डी कर्व करेंगे, E standing line, sleeping line, ये स्मॉल लाइन होनी चाहिए एंड स्लीपिंग लाइन। इसमें देखिए बीच वाली जो लाइन रहेगी वो स्मॉल रहेगी बाकी लाइनों से। F again standing line, sleeping line and बीच वाली लाइन, ये जो नीचे वाली लाइन है वो छोटी रहेगी। जी आपको कर्व करना है 3 लाइंस में, अप करना है लाइन को, फिर sleeping line small and down line करना है लाइन को। एंड जी के बाद H, standing line, once again standing line and sleeping line. H, I sleeping line और थर्ड वाली लाइन में एक और स्लीपिंग लाइन और बीचों बीच हम करेंगे स्टैंडिंग लाइन। आई जे, जे को स्लीपिंग लाइन ऊपर वाली लाइन में एंड स्टैंडिंग लाइन करते हुए नीचे से कर्व कर देंगे। तो ये क्या बनेगा, जे। के, के के लिए standing line, slanting line and slanting line. K, L के लिए स्टैंडिंग लाइन एंड नीचे की तरफ sleeping line. M, standing line, slanting line, half and half again slanting line and standing line. M, N, standing line, big वाली slanting line and standing line. तो एन। इस तरह आपको लाइनिंग का ध्यान रखना और लाइनिंग में ही ए टू जेड तक आपको लिखने हैं। एंड ओ, बीच की 3 लाइन में ओ, P बीच की तीन लाइन में P standing line करके और ऊपर वाली लाइन में कर्व होना चाहिए। P Q तीन लाइन में सर्कल एंड यहाँ से आप करके ऊपर ही रहेगा, ये नीचे वाली लाइन तक नहीं जाएगा Q में। R standing line half curve ऊपर की तरफ और बाकी इस दो लाइनों के बीच में स्लैंडिंग लाइन। उसके बाद S half curve जो कि हमारा राइट साइड बना है एंड अपोजिट साइड फिर half curve. S T sleeping line and standing line. U curve, up curve, ऊपर की तरफ कर्व बनाते हैं, वैसे कर्व बनाना है थ्री लाइन में। We slanting line three lines में and again slanting line three line में। W, W के लिए slanting line, small slanting line, small slanting line and big slanting line. W X slanting line और एक दूसरे को कट करती हुई स्लैंटिंग लाइन, तो बन गया X। Y big slanting line three lines में एंड टू लाइन में स्लैंटिंग लाइन, तो Y and Z sleeping line, slanting line and sleeping line, Z। So इस तरह आपको A to Z लिखना है लाइनों में और बार बार इसको एवरीडे हॉलीडे में डेली वन पेज आपको प्रैक्टिस करना है। अब करेंगे हम स्मॉल अल्फ़ाबेट वाले। स्मॉल अल्फ़ाबेट वाले कुछ जो रहते हैं वर्ड्स वो बीच की दो लाइनों में बनते हैं और कुछ अल्फ़ाबेट थ्री ऊपर के थ्री लाइन में बनते हैं और कुछ नीचे के थ्री लाइंस में भी बनते हैं। तो देखिए ए बनेगा बीच की लाइन में, स्लैंटिंग लाइन, कर्व, सर्कल करते हुए एंड स्लैंटिंग लाइन। बी नीचे से ऊपर की तरफ लाइन लेके जाएंगे स्लैंटिंग लाइन की तरफ, फिर उसको स्टैंडिंग लाइन करेंगे एंड फिर कर्व करके। B, C slanting line and फिर उसको कर्व करेंगे। डी सेम सी की तरह स्लैंटिंग लाइन then curve और ऊपर की तरफ जाकर फिर नीचे की तरफ लाएंगे स्लैंटिंग लाइन, टेढ़ी होनी चाहिए लाइन हमेशा। ई के लिए स्लैंटिंग लाइन, ये देखिए इस तरह, और फिर बीच में थोड़ा सा गैप देते हुए ई। एफ नीचे से ऊपर की तरफ एंड ये फोर लाइन में बनेगा। जो स्लैंटिंग लाइन है नीचे वाली लाइन तक आ जानी चाहिए और फिर यहाँ से हम ऊपर की तरफ जाएंगे और बीच में ये लाइन को टच होना चाहिए। जी then same हम सी की तरह करेंगे, एंड कर्व, उसको ऊपर से मिलाएंगे एंड नीचे की 3 लाइन। ये कितने में बनेगा? देखिए ए बनता है बीच की 2 लाइंस में, बी ऊपर की 3 लाइंस में, सी बीच की 2 लाइंस में, डी ऊपर की 3 लाइन में, ई बीच की 2 लाइंस में, एफ 4 लाइन में, जी नीचे की 3 लाइंस में, एच ऊपर की 3 लाइन में, आई बीच की 2 लाइंस में, जे स्लैंटिंग लाइन नीचे की तरफ स्टैंडिंग करते हुए कर्व एंड बीच में गैपिंग देना है थोड़ा, और ऊपर की बीच की लाइन से इसको टच करके मिला देना है और बिंदी लगा देना है। ये बिंदी ऊपर की 2 लाइन में लगेगा। जे के ऊपर की 3 लाइंस में बनाएंगे इस तरह एंड यहाँ से वापस जाएंगे एंड गैपिंग देंगे और के। एल ऊपर की 3 लाइंस में बनाएंगे एल, एम बीच की 2 लाइंस में एम, एन बीच की 2 लाइन में, ओ को भी हम बीच की 2 लाइन में बनाते हैं स्मॉल वाला, पी हम बनाते हैं पूरी 4 लाइंस में। स्टार्ट होगा थर्ड वाली लाइन से, ऊपर की फर्स्ट लाइन में जाएगा और फिर नीचे की फोर्थ लाइन में जाएगी लाइन, एंड फिर अगेन उसी लाइन पे रिपीट करेंगे और पी की तरह कर्व निकालेंगे। पी के बाद Q slanting line half curve C की तरह इसको टच करके नीचे आएगी लाइन और ये टच होगी नीचे से सेकंड लाइन में टच होगी। बर्ड्स के पूंछ होती है ना पीछे, वैसे इसको Q को निकाल देंगे। आर बीच की 2 लाइन में, एस सेम बीच की 2 लाइन में, टी बीच की, सॉरी टी 3 लाइंस में बनेगा, यू बीच की 2 लाइंस में, we same बीच की 2 लाइंस में, डब्लू एक्स, ये सारे वर्ड्स जो रहते हैं बीच की 2 लाइंस में बनते हैं। वाई नीचे के 3 लाइंस में बनेंगे। फर्स्ट लाइन को छोड़ देना है, सेकेंड थर्ड लाइन से स्टार्ट करना है, फिर अप करना है सेकेंड लाइन में, फिर कर्व देते हुए नीचे जाएंगे फोर्थ लाइन में एंड ऊपर फिर सेकेंड लाइन पे आना है। और Z भी हमारा बनता है नीचे के 3 लाइंस में। सो इस तरह आपको लाइनिंग का ध्यान रखना है और याद करना है कि हम कौन से लाइन में लिखते हैं। अब है हमारा राइट 5 एट फैमिली वर्ड्स। हमें एट, जिस वर्ड के पीछे एट आता हो वो वर्ड्स लिखने हैं। सो हमने बुक में क्लास में पढ़ा है कैट, रैट, हैट, बैट, तो क्या आ रहा है पीछे? AT eight. सो इसी तरह हमें वर्ड लिखना है। सी स्मॉल, ए स्मॉल और टी ऊपर की तरफ बिग, टी कैट, और बी A T, bat. और बताइए कौन से वर्ड्स होते हैं? Hat, H A T, hat, rat, R A T, rat, mat, M A T, mat. So इस तरह हमारा कंप्लीट हो गया है ए टी वाला साउंड। सो आप करेंगे राइट 5 ए पी। अब क्या आना चाहिए पीछे? ए पी, ऐप आना चाहिए। सो ऐप के लिए याद कीजिए कौन कौन से वर्ड होते हैं ऐप वाले? Cap, map, nap. सो इस तरह आपको कौन से वर्ड लिखने हैं? ए पी वाले। Cap, C A P, cap, M A P, map. और याद कीजिए N A P, nap. और कैप, मैप, नैप और लैप, लैप भी होता है। और वर्ड याद कीजिए गैप। सो इस तरह आपको ए पी वाले शब्द करने हैं। अब देखिए इसी तरह हमें कंप्लीट करना है एक और टास्क, एक वाले शब्द, ए सी के, एक वाले शब्द करने हैं। सो एक किसके आता है? लैक, बैक, रैक, शैक। तो इस तरह आपको क्या आना चाहिए लास्ट में? एक। B A C K, back. तो ये देखिए ए सी के आ गया हमारा back. R A C K, rack. और बताइए कौन कौन से वर्ड होते हैं, याद कीजिए जल्दी जल्दी। Back, rack, H A C K, क्या हुआ? हैक। ए और S A C K, shack. और नेक, रैक, रैक हमारा हो गया है, बैक भी हो गया है, पैक, कोई चीज को पैक करना, सो P A C K, pack. और ये हमारे वर्ड हो गए AK वाले। और अब हम करेंगे राइट 5 IG family word. हमने IG वाले वर्ड पढ़े हैं, सो कौन से होते हैं IG वाले? जल्दी जल्दी लर्न कीजिए, याद करके बताइए। IG, BIG big, PIG pig, DIG dig. और बाकी तीन मैंने बता दिए हैं, दो वर्ड आप जल्दी से याद करके रखो और मुझे बताना है। PIG pig, DIG dig. मुझसे पहले कॉपी में लिख के रखना है सबको। Pig, dig, big.
Fig FIG
और क्या होगा? चीटिंग नहीं करना इधर से। FIG fig और WIG wig. सो ये हमारे वर्ड हो गए IG वाले। और अब हमें करने हैं AN। जल्दी जल्दी क्वेश्चन नोट कीजिए और मुझसे पहले लिख के रखिए AN वाले वर्ड। सो कौन कौन से होते हैं, एक एग्जांपल बताती हूँ। PAN pan, F pan, PEN pan, ये वाला पेन होता है, एक पेन होता है कुछ फ्राई करने के लिए। So PAN pan, FAN fan. और जल्दी जल्दी लिखिए अपनी कॉपी में PAN pan, FAN fan और pan fan, BAN ban और MAN man और
MAN BA V
CAN can. सो इस तरह आपको हर वर्ड के पीछे क्या आना चाहिए? N, N, N। और कुछ बच्चे हमेशा मैंने देखा है वो कुछ भी लिख देते हैं, ram, pan, hen, can, vam, ban. नहीं, उसका मतलब भी होना चाहिए। पैन पता है जिसमें फ्राई करते हैं, फैन पंखे को बोलते हैं, एंड मैन आदमी को बोलते हैं, कैन किसी डब्बे को बोलते हैं, बैन किसी चीज को बैन कर देना, सो बैन। तो इस तरह उसका मतलब भी होना चाहिए। अब करना है circle the IG family word. और अब हमने लिखे थे ऊपर IG वाले वर्ड, हमें इसमें देखना है जिसके वर्ड के लास्ट में IG आता है। सो IG हमें क्या करना है? सर्कल करना है। और ढूंढिए, ओके है SSIG, big, man, DIG dig, mat, pack, cat, wig.
सो इस तरह हमें IG वाले वर्ड को सर्कल करना है। ऐसे ही आपको सारे holiday homework को एंजॉय करना है और लाइनिंग में ध्यान रखना, वर्ड्स अल्फ़ाबेट को स्पेशली लाइनों में लिखना है। अगर आप Edufever School से वर्कशीट, सिलेबस, बुक डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड भी कर सकते हैं।